Very good morning students. Welcome to GYANMANJARI VIDYAPITH MAHUVA online digital platform. As you know, I am your science teacher VATSAL TRIVEDI. और today we have started the new unit of the physics section and the last unit of the syllabus, यानी कि PHYSICS section का last unit होगा साउंड। वो हम आज स्टार्ट कर रहे हैं, साउंड क्या होता है और किस तरह से वर्क करता है। ओके, आप सभी ने डेली काफ़ी चीज़ सुनी होगी, का, आप अभी मेरा आवाज़ भी आप, आप आपके कान के अंदर जा रहा है। Okay, so this all are due to the sound. Okay, so sound क्या होता है और किस तरह से वर्क करता है, साउंड प्रोड्यूस किस तरह से होता है, वो सारी चीज़ हम यहाँ पे आज हम देखेंगे। ओके, सो स्टूडेंट्स, आज हम फर्स्ट देखेंगे introduction, then after sound, production of sound, propagation of sound, free fall. Sorry, यहाँ पे फ्री फॉल नहीं आएगा, so it is not in in the index. Okay, first हम क्या देखेंगे, introduction, sound, propagation of sound, in production of sound and propagation of sound, and then last question answer and references for you. Okay, first अभी आप यहाँ पे देख रहे हो कि साउंड क्या होता है। तो हम सभी लोग सुन सकते हैं, हम सबको मालूम है जब कोई बच्चा छोटा पैदा होता है तभी भी वो सुन सकता है, जब वो कोई वो बड़ा होता है तभी भी वो सुन सकता है अगर उसके कान अच्छे हो तो। Okay, so Heinrich Rudolf Hertz, ये जो आप यहाँ पे फोटो दिख रहे हो, हेनरिच रुडोल्फ हर्ट्ज नाम के साइंटिस्ट है जिसने सबसे पहले साउंड क्या होता है या साउंड वेव फॉर्म के अंदर हमको मिलता है उसके बारे में जब कोई नया इन्वेंशन, फर्स्ट इन्वेंशन किया था जो Rudolf Hertz, Heinrich Rudolf Hertz ने सबसे पहले ये साउंड का इनोवेशन किया था, ऐसा हम कह सकते हैं। इसीलिए कोई भी फ्रीक्वेंसी जो साउंड रिलेटेड है उसकी हमारे पास जो उसकी यूनिट है उसको हम हर्ट्स कहते हैं। क्यों कहते हैं वो हम देखेंगे ये चैप्टर के अंदर। हर्ट्स और फ्रीक्वेंसी क्या होता है, hertz is a unit, one type of unit, तो वो चीज़ हम आज देखने वाले हैं। स्टार्ट करते हैं first, sound is a form of energy which gives the sensation of the hearing us. It is a one type of energy.
Next, sound produce due to the vibration of body. आपको ये चीज अगर फील करनी हो, sound produce due to the vibration of body, तो आप क्या करोगे? आप जब कुछ कोई कुछ ना कुछ आप लोग बोलोगे तो आपको आपका जो नेक है उसके ऊपर आपको टच करके बोलना है, you can feel the vibration. So हमारा जो लैरिंग्स होते हैं उसको हम वॉइस बॉक्स कहते हैं, वहां पे दो पोर्स होते हैं जिसके बीच में हवा अंदर जाती है और बाहर आती है, उसकी वजह से वहां पे वाइब्रेशन प्रोड्यूस होगा, उसकी ही वजह से हम साउंड प्रोड्यूस होता है। So without any vibration there is no sound. So sound is produced due to the only on vibration of the particular body. Then the next is it is a form of the mechanical energy. Sound is a one type of mechanical energy. Sound produced by the vocal cords जो हमारे वॉइस बॉक्स के अंदर होती है ऑफ द ह्यूमन बीइंग्स, जिसको हम लैरिंग्स भी कहते हैं। लैरिंग्स के अंदर या वॉइस बॉक्स के अंदर वोकल कॉर्ड्स होती है, अलग अलग साइज की वोकल कॉर्ड्स के मुताबिक अलग अलग आवाज़ आती है। आप में से किसी को अभी क्वेश्चन होना चाहिए कि सर सभी के अंदर वोकल कॉर्ड्स होती है, सभी की वोकल कॉर्ड की वजह से वाइब्रेट होती है, तो सभी के आवाज़ सेम क्यों नहीं होती है? ओके, लड़के की आवाज़ भी अलग होती है, लड़की की आवाज़ भी अलग होती है, लड़की लड़की की भी आवाज़ होती है और लड़के लड़के के भी आवाज़ हो अलग हो सकती है। सो, ऐसा नहीं है कि लड़कों की आवाज़ सेम होती है लड़की की आवाज़ सेम होती है, बट सभी की आवाज़ अलग अलग निकलती है because of the vocal cords. Amitabh Bachchan बोलेगा और छोटा बच्चा बोलेगा, आवाज़ में डिफरेंस आएगा। ओके, अमिताभ बच्चन बोलेगा और मोरारी बापू बोलेगा, आवाज़ में डिफरेंस आएगा। ओके, क्यों? बिकॉज सभी की वोकल कॉर्ड्स की लेंथ अलग अलग होती है, दैट्स वाई ह्यूमंस बीइंग्स के अंदर आवाज़ अलग अलग निकलती है। Same it is in birds and animals also, उसके अंदर भी आवाज़ की हमको वेराइटीज मिलती है। Bell, vehicles, music instrument like the guitar, veena, violin, piano, harmonium, flute, then tabla, drums, cymbals etcetera. वो सारी चीज़ आपने म्यूज़िक क्लास के अंदर देखी होगी और आपने काफ़ी सारी चीज़ें म्यूज़िक इंस्ट्रूमेंट्स आपने बजाए भी होगी। सो, अभी हम आज हमारा मेन जो फोकस है वो है साउंड। तो साउंड इस तरह से इस फॉर्म के अंदर प्रोड्यूस हो सकता है। So first, production of sound. Vibrating और ट्यूनिंग फोर्क Shapeless water. Okay, आप किसी भी ग्लास के अंदर अगर इस तरह से यहाँ पे आप लोग देख सकते हो, जिसको हम क्या बोलेंगे, ट्यूनिंग फ्रॉक। ये जो आप देख रहे हैं इसको हम क्या बोलेंगे, ट्यूनिंग फ्रॉक। तो अगर यहाँ पे आप देख सकते हो एक पानी के ग्लास है, उसके ऊपर पानी उसके अंदर डाल के फिल करके वहाँ पे ट्यूनिंग फ्रॉक बाजू में रखेंगे तो वहाँ पे वाइब्रेटिंग होगा पानी के अंदर, जिसकी वजह से साउंड प्रोड्यूस होगा। Same it is in here, vibrating tuning fork makes the pendulum bob to the oscillate. Tuning fork vibrates where shown in your motion. यहाँ पे आप देख सकते हो कि जब ये कोई एक पेंडुलम इस तरह से आ रहा है और जब यहाँ से उसके साथ उसके ऊपर टकराएगा तब उसके अंदर कुछ वाइब्रेशन फील होगा लाइक this. आप अभी इसके अंदर वाइब्रेशन देख सकते हो, तो वाइब्रेशन की मदद से वहाँ पे साउंड प्रोड्यूस होगा। Vibrating blade produce the sound. आपने यहाँ पे ब्लेड है, यानी कि आप ब्लेड की जगह पे आप अपनी स्टील का स्केल के अंदर आपने काफ़ी टाइम स्कूल के अंदर आपने एक बार तो ये किया ही किया होगा कि एक हाथ बेंच पर रख के उसके नीचे स्केल रख के दूसरी साइड से स्केल को हम थोड़ा पुश करके छोड़ देंगे तो वहाँ पे साउंड प्रोड्यूस होगा, दर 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 इस तरह से आवाज़ आएगा, राइट। सो वो जो हो रहा हो रहा है वो भी due to the vibration. Scale है वो वाइब्रेटिंग फॉर्म के अंदर आ रही है, जिसकी वजह से साउंड यहाँ पे हमको मिल रहा है। Production of sound by the musical instrument, ये सभी चीज़ के अंदर भी वाइब्रेशन ही होगा। फर्स्ट हम देखें ड्रम्स। ड्रम्स के अंदर भी यहाँ पे हम जब आ, किसी भी चीज़ से हम उसको प्ले करेंगे तब ड्रम के अंदर साउंड प्रोड्यूस होगा। फ्लूट के अंदर जो एयर है वो वहाँ पे वाइब्रेट होगी, जिसकी वजह से साउंड प्रोड्यूस होगा। गिटार के अंदर जो वायर्स होते हैं, वीणा के अंदर वायर्स होते हैं, जिसकी वजह से साउंड वाइब्रेशन प्रोड्यूस होगा और तब साउंड प्रोड्यूस होगा। सिंबल है उसके अंदर भी दो सिंबल सामने से सामने टकराएँगे तब उसके अंदर से क्या होगा, साउंड प्रोड्यूस होगा वाइब्रेशन की वजह से। साइकिल बेल के अंदर भी आप साइकिल के अंदर बेल, अब घर पे साइकिल होगी आपके पास, बेल मारोगे तो उसके अंदर भी आपको वाइब्रेशन फील होगा, जिसकी वजह से साउंड प्रोड्यूस हो रहा है। Now the propagate the sound, sound किस तरह से प्रोपोगेट होता है, यानी कि आवाज कई રીતે ફેલાય છે। So vibrating tuning fork produce a series of compressions and the reflection in the sorry uh, compressions and the rarefactions in air. दो टाइप्स के वेव्स यहाँ पे वो जब वाइब्रेट कोई भी ऑब्जेक्ट वाइब्रेट होगा तब उसके अंदर से रेयरफ्रैक्शन और कंप्रेशन ये दो प्रोसेस स्टार्ट होती रहेगी। तो ये क्या होती है वो हम नेक्स्ट देखें देखने वाले हैं।
When the object is make sound, the air layer is around also start vibrating in ex- exactly the same way and the carry sound waves from the source of two ears. जब किसी भी कोई भी बॉडी वाइब्रेशन में आएगी तो उसके वाइब्रेशन एयर वाइब्रेशन के अंदर जाएँगे और वहाँ से वो पास आउट होते होते जो हमारे कान तक वो आएँगे, ईयर तक आएँगे और हमको वो साउंड सुनाई देगा। The air layers vibrate back and forth about their mean positions. When the layers approach each other, they form compressions, and when they are move away from the each other, they are rarefaction. I repeat that, when the layers approach each other, एक दूसरे को अप्रोच करेंगे तो तब हम क्या बोलेंगे, इट इज अ कंप्रेशंस, एक दूसरे के नज़दीक आएँगे। And they are move away, एक दूसरे के दूर जाएँगे तो तब वो क्या होगा, इट इज अ रेयरफ्रैक्शन। तो ये कंप्रेशन और रेयरफ्रैक्शन किस तरह से वर्क करता है वो हम अभी यहाँ पे देखेंगे। सपोज आप यहाँ पे देख सकते हो कि ये साउंड वेव है, ओके, तो यहाँ पे आप देखोगे ये यहाँ से लेकर यहाँ तक का पोर्शन, देन यहाँ से लेकर यहाँ तक का पोर्शन, अगेन यहाँ से यहाँ तक का पोर्शन। तो ये जो पोर्शन है उसके अंदर आप बोलोगे कि जो वेव है वो एक दूसरे के काफ़ी करीब है। सो यहाँ पे जो वेव है वो कंप्रेस हो रहे हैं, तो यहाँ पे हम उसको बोलेंगे कंप्रेशन। यहाँ पे वापस वो एक दूसरे से दूर जा रहे हैं, अवे फ्रॉम ईच अदर, तो वहाँ पे आएगा रेयरफ्रैक्शन। देन वापस वो नज़दीक आ रहे कंप्रेशन, वापस दूर जाएँगे रेयरफ्रैक्शन। तो इस तरह से वेव पास होते हैं, जिसको हम बोलेंगे कंप्रेशंस और rarefactions. Note that there is a no actual movement of the air layers from the source of the sound. The ears about the sound energy is getting the transmitted from the one layer to another section. The maximum distance moved by the vibrating air layer on the either side it is original position is known as amplitude of the sound wave. किसको हम साउंड वेव का एम्पलीट्यूड बोलेंगे? The maximum distance moved by the vibrating air layer on the either side. जितना मैक्सिमम डिस्टेंस वो कवर करेंगे। And the original position is known as the amplitude of sound. The number of complete back and the forth vibration of air layer in 1 second. एक सेकेंड के अंदर कितना साउंड पास हो रहा है, it is known as a frequency of sound waves.
And the last one is the distance between two successive compressions or two successive reflections, sorry, rarefactions is called a wavelength. Two successive compressions and two successive rarefaction जो अगर डिस्टेंस का दो डिस्टेंस बिटवीन दो सक्सेसिव कंप्रेशंस एंड दो सक्सेसिव रेयरफ्रैक्शंस के बीच का जो डिफरेंस है उसको हम क्या बोलेंगे, उसकी वेवलेंथ बोलेंगे साउंड वेव की। सो, आज हमने जो साउंड वाले चैप्टर के अंदर देखा उसके अंदर से यहाँ पे कुछ क्वेश्चन आंसर आपके लिए मैंने सेट किए, तो आपको ये ऐसा होमवर्क सबमिट करना है। First define the sound, how sound are produce, define the amplitude of one sound wave and define the frequency of sound wave and define the wavelength. यहाँ तक कोई भी डाउट रह जाता है तो आप कभी भी पूछ सकते हो, I will definitely solve your doubt. और as a reference I use your science text book, SlideShare application and Wikipedia of sound. So here Wikipedia का यूज़ करना काफ़ी ज़रूरी बनता है क्योंकि वो आपका बेसिक बेस है, अगर आपका वीक होगा तो क्लियर करने में हेल्प करेगा। And NCERT is also help, but we need the extra knowledge in this time. Okay, ये जो समय है उसके अंदर हमको काफ़ी एक्स्ट्रा नॉलेज हमारे पास रहेगा तो हम काफ़ी पावरफुल हो सकते हैं। सो नाउ आज के लिए हम बस इतना रखते हैं। सो अभी के लिए stay happy, stay home. Thank you very much. To be continue next video. Bye bye, take care, fun with science, enjoy the science.